Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज को मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया हुआ है Tata power share latest news stock to buy now. आज ही के दिन पे हमने देखा एक बेहतरीन ऑलमोस्ट 13-14% का रैली स्टॉक में हमने देखा, और वो रैली इसीलिए आया क्योंकि सीसीआई ने अप्रूव किया है तीन अलग अलग जो पावर प्लांट्स है उसमें 51% स्टेक Tata POWER ने ले लिया है, और उसी की वजह से हमने देखा था एक ड्रास्टिक रैली आज के दिन पे आते हुए। साथ ही में इस वीडियो में हम देखेंगे एग्जैक्टली Tata POWER के जो कह सकते हैं रिसेंट जो रिटर्न परसेंटेज है वो भी हम देखेंगे, म्यूचुअल फंड डेटा देखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और साथ ही में लेवल्स भी देखेंगे Tata POWER के। जिन लोगों ने अभी तक INVEST नहीं किया तो कौन से ऐसे लेवल्स है जहाँ पे आप INVEST कर सकते हो, और जिन्होंने ऑलरेडी INVEST किया है कौन से ऐसे लेवल्स है जहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। आज के दिन पे ओवरऑल अगर मार्केट सिनेरियो देखें तो ड्रास्टिकली ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ आया था, थोड़े बहुत सेंटिमेंट्स खराब होते हुए देखे मार्केट में, लेकिन अभी भी मार्केट ओवरऑल अगर देखें तो बुलिश ट्रेंड में ही मार्केट है। नेगेटिव या फिर शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करने की फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं है मार्केट में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, एंड तक वीडियो को जरूर देखना ताकि एग्जैक्टली आपको लेवल्स पता चले, और जितना हो सके इस चैनल को और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके साथ आपके फैमिली और फ्रेंड्स का भी जो पोर्टफोलियो है वो प्रॉफिटेबल हो सके। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में कुछ बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since 2007, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, SIP manager, advisory products है काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। सबसे पहले एक ओवरव्यू ले लेते हैं वीडियो का। In this video we will see latest news from Tata company. We will see the impact of this news on future growth of Tata Power. We will see the MF data for the April month. We will see the return percentage of Tata Power. We will see the levels of the stock. We will see the chart pattern of the stock, and we will see the quarterly results overview of Tata Power. तो चलिए सबसे पहले अगर बात करें तो न्यूज़ पे नज़र डालते हैं जो कल के दिन पे, आज सुबह ही कह सकते हैं अर्ली मॉर्निंग आया था ये न्यूज़, और कल शाम को काफ़ी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से ये न्यूज़ फ्लैश हुआ था। लेकिन अगर डिटेल एनालिसिस देखें, डिटेल न्यूज़ न्यूज़ को देखा तो आज सुबह ही देखने मिला था हमें। CCCI clears Tata Power acquisition of stakes in 3 Odisha power plants, power utilities, यानी तीन अलग अलग जो पावर प्लांट्स है इस समय टाटा कह सकते हैं ओडिशा में, उनका जो 50% स्टेक है वो Tata POWER ने ले लिया है। कौन से कौन से प्लांट्स है, क्या क्या लिया है, कितने परसेंटेज से आया है, उसके बारे में डिटेल में हम जानेंगे। Tata Power company propose purchase of 51% stake each in 3 power utilities in Odisha has been clear by fair trade regulator CCI, यानी कि सेंट्रल कमीशन ऑफ इंडिया ने ये क्लियर किया है कि 51% इन ईच पावर स्टेशन में Tata POWER ने कह सकते हैं स्टेक ले लिया है, और 51% यानी मेजॉरिटी Tata POWER के पास आप, इन तीनों पावर प्लांट्स के स्टेक आ चुके हैं।
The company is to buy the stakes in Western Electricity Supplies Company of Odisha, that is WESCO, Southern Electricity Supply Company of Odisha, that is Southco, and Central Electricity Supply Company of Odisha यानी सेस्को। यानी तीनों अलग अलग जो पावर प्लांट्स है उसमें 58 51% का स्टेक Tata POWER ने ले लिया है। The deal comes after separate competitive bidding process initiated by Odisha Electricity Regulatory Commission. The Competition Commission of India CCI has approved the proposed combination of according to the release issued on Tuesday. तो ये कह सकते हैं बहुत ही बेहतरीन न्यूज़ आया था और इसी वजह से आज के दिन पे हमने 13 परसेंट का रैली देखा था Tata POWER में। अब हम नज़र डालते हैं म्यूचुअल फंड डेटा के ऊपर। अगर म्यूचुअल फंड डेटा देखें for the April month specifically, जहाँ पे बल्क बाइंग हुआ था काफ़ी सारे स्टॉक्स में, तो Tata POWER की बात करें तो करीबन 24 mutual funds have bought and 11 mutual funds have sold in Tata Power. और जो डिफरेंस आ रहा है वो है करीबन पंद्रह लाख पंद्रह करोड़ के शेयर्स का। यहाँ पे पंद्रह करोड़ के शेयर्स कह सकते हैं बाई और सेल के बीच में जो डिफरेंस है वो करीबन पंद्रह करोड़ शेयर्स के हैं। तो ड्रास्टिकली कह सकते हैं म्यूचुअल फंड कंपनी ने मई मंथ में बाय किया है और जो ब्लू क्या ब्लू जो बार्स दिख रहे हैं वो ऑलरेडी आपके स्टॉक में यहाँ पे कॉन्स्टेंटली होल्डिंग है फ्रॉम अप्रैल 2020 टू अप्रैल कह सकते हैं अप्रैल 2021। और स्पेसिफिकली जो ग्रीन बार्स दिख रहे हैं वहाँ पे वो उस महीने में स्पेसिफिकली पोजीशन को बड़ा किया गया है। और अगर पिंक बार की बात करें तो पिंक बार में यहाँ पे कह सकते हैं पोजीशन को कम किया गया है। तो स्पेसिफिकली अगर देखें तो कॉन्स्टेंटली यहाँ पे बाइंग हुआ है फ्रॉम अप्रैल और स्पेसिफिकली फ्रॉम अगस्त 2020 टू अप्रैल 2021। अब हम आते हैं एग्जैक्टली अगर हम बात उसके बाद अगर हम देखें तो कौन से कौन से म्यूचुअल फंड्स ने मेजॉरिटी जो टॉप ट्वेल्व म्यूचुअल फंड्स की बात करें वो है इन्वेस्को इंडिया म्यूचुअल फंड, उन्होंने 25 परसेंट स्टेक अपना बढ़ाया है। उसके बाद अगर एडलवाइज की बात करें तो 8.19, कोटक की बात करें 4.31, एक्सिस आर्बिट्रेज की बात करें तो 64 परसेंट उन्होंने स्टेक बढ़ाया। एडलवाइज की बात करें तो 25.90, are I D F C की बात करें तो 4.85। उसके बाद अगर डीएसपी म्यूचुअल फंड की बात करें तो डीएसपी म्यूचुअल फंड ने करीबन 100 परसेंट स्टेक बाई किया है। टाटा इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की बात करें तो 29 परसेंट के आसपास, Tata balance 5.94, HDFC arbitrage 2.77, ICICI Prudential 43.96 और डीएसपी आर्बिट्रेज फंड 7.63। तो कह सकते हैं टॉप ट्वेल्व जो म्यूचुअल फंड कंपनीज है उन्होंने अच्छे खासे वॉल्यूम्स में बाई किया है अप्रैल मंथ में इन म्यूचुअल ये Tata POWER में। रिटर्न्स परसेंटेज की बात करें तो वन वीक में इस पर्टिकुलर स्टॉक ने रिटर्न परसेंटेज जो दिया है वो 11 परसेंट के आसपास। वन मंथ की बात करें तो ऑलमोस्ट 14 परसेंट का रिटर्न दिया है। थ्री मंथ्स की बात करें तो करीबन एट परसेंट के आसपास, सिक्स मंथ्स की बात करें तो सिक्सटी टू परसेंट, एक साल की बात करें तो one seventy four percent return दिया है। जिन्होंने एक साल पहले Tata POWER में INVEST किया रहेगा इस समय उनका जो रिटर्न परसेंटेज है वो 174 के आसपास है। तीन साल का जिसने इन्वेस्टमेंट तीन साल पहले जिसने इन्वेस्टमेंट किया है वो करीबन 51 परसेंट के रिटर्न के साथ इस समय अपने पोर्टफोलियो में बैठा है। और फाइव इयर्स की बात करें तो करीबन 55 परसेंट और टेन ईयर्स की बात करें तो करीबन नेगेटिव 5.7 परसेंट। तो कह सकते हैं ड्रास्टिकली जो बड़ा सबसे बड़ा रिटर्न परसेंटेज है वो वन ईयर के ड्यूरेशन में मिला है। तो साथ ही अगर हम देखें लेवल्स की बात करें जो मेजर रोल प्ले कर रहा है इस समय, एमएसीडी कह सकते हैं, एमएसीडी सिग्नल की बात करें, जो मूविंग एवरेज की बात करें तो वो है करीबन 2.7 और 1.9 के आसपास, जो कह सकते हैं डिसेंटली सेंटर लाइन के आसपास है या सेंटर लाइन के थोड़े से ऊपर है यहाँ पे। एटीआर की बात करें तो 3.7, एडीएक्स की बात करें तो अराउंड 20.8 के आसपास है। आरओसी की बात करें तो अराउंड 14.0 है और आरओसी 125 की बात करें तो करीबन 69 के आसपास है। और जो मेन है वो है आरएसआई, जो आरएसआई है वो 71 के आसपास है। तो यहाँ पे कह सकते हैं थोड़ा बहुत ओवरबॉट सिचुएशन दिख रहा था, लेकिन आज के दिन पे वो रैली ने और भी ओवरबॉट सिचुएशन क्रिएट कर दिया था। करीबन 132 के लेवल्स तक ये कैश में गया था और वहाँ से कह सकते हैं थोड़ा बहुत जो मार्केट में सेंटिमेंट्स का थोड़ा बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आया, वहीं से ये स्टॉक करीबन 125 के आसपास इस स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है। करीबन 7% अभी भी आज ऊपर इसने क्लोजिंग दिया है। एसएमए लेवल्स की बात करें तो 104 के आसपास इसका 30, 105 के आसपास इसका 30 डे स्मॉल मूविंग एवरेज है, 103 के आसपास इसका 50 डे मूविंग एवरेज है। 100 डे एसएमए की बात करें तो 100 day small small moving average 97.7 के आसपास है और 200 डे एसएमए की बात करें तो 79.6। चारों जो लेवल्स है स्मॉल मूविंग एवरेज के उसके ऊपर ही ये कॉन्स्टेंटली क्लोजिंग दे रहा है पिछले तीन दिनों से। तो स्मॉल मूविंग एवरेज से बाय डिफॉल्ट ये काफ़ी ऊपर आ चुका है ये स्टॉक। और अगर specifically one day chart pattern की बात करें, आज के चार्ट पैटर्न की बात करें तो करीबन ये स्टॉक की जो शुरुआत हुई थी आज करीबन अठारह रुपये एक सौ अठारह रुपये पचास पैसे से शुरुआत हुई थी और ड्रास्टिकली उसने कह सकते हैं थोड़ी देर कंसोलिडेशन होने के बाद करीबन साढ़े दस के बाद इसने जो ऊपर मूवमेंट दिया वो कॉन्स्टेंटली 132 तक गया और फिर 132 से जब मार्केट में सेंटिमेंट्स थोड़ा बहुत डाउनफॉल आया वापस वो करीबन 123 तक आया और फिर 123 से इस समय इसमें क्लोजिंग दिया है करीबन 125 के आसपास। तो बेहतरीन कह सकते हैं आज के दिन पे मूवमेंट दिया है। पिछले पाँच दिन का मूवमेंट देखें तो पाँच दिन का जो बॉटम है 106 के आसपास है और हाईएस्ट अगर पॉइंट देखें तो करीबन 117 के आसपास इसका 132 के आसपास पिछले पाँच दिन में इस मूवमेंट गया है स्टॉक का आज का दिन काउंट करने के बाद। और अगर वन मंथ के चार्ट पैटर्न की बात करें तो वन मंथ में रिसेंट जो इसका लो था करीबन 101 के आसपास था और हाईएस्ट अगर देखें तो आज ही हमने देखा 132 के आसपास ये स्टॉक है। और अगर वन ईयर के चार्ट पैटर्न की बात करें तो वन ईयर पहले ही करीबन 39 परसेंट के आसपास था और आज के दिन पे इसने हमने देखा करीबन 132 का हाई किया, ऑलमोस्ट कह सकते हैं 100 परसेंट इसने अपना रेट दिया, कह सकते हैं ग्रोथ दिया है एक साल में। रेवेन्यू पैटर्न की बात करें तो रेवेन्यू यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा है। क्वार्टरली रेवेन्यू को कंपेयर करें, मार्च 2020 का जो रेवेन्यू था वो था 1764 सीआर के आसपास और अगर मार्च 2021 का रेवेन्यू देखें तो 1560 के आसपास। तो थोड़ा बहुत अगर कह सकते हैं ईयर ऑन ईयर डिप हुआ है रेवेन्यू यहाँ पे। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर के कंपेयर करें तो 1652 था और इस समय 1560, तो यहाँ पे भी स्लाइटली डिप दिख रहा है रेवेन्यू में ओवरऑल अगर हम देखें तो। साथ ही में अगर नेट प्रॉफिट की बात करें, net profit as compare to quarterly basis अगर हम करें तो मार्च 2020 में माइनस कह सकते हैं यहाँ पे 309 करोड़ का कंपनी को लॉस था। उसके बाद अगर हम देखें तो एज पर दिसंबर 2020 देखें तो 574 का प्रॉफिट हुआ था, 574 का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ और उसके बाद अगर देखें तो इस समय 157 सीआर का प्रॉफिट के साथ एज पर मार्च 2021 का डेटा है। तो 574 के कंपेयर करें तो कम quarter quarter on quarter by default यहाँ पे प्रॉफिट कम दिख रहा है, लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर देखें तो ईयर ऑन ईयर नेगेटिव से कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है, वो बहुत बड़ी बात है। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस यहाँ पे minus as compare to March 2020 अगर बात करें तो माइनस वन पॉइंट थ्री के आसपास था, जो इस समय 0.36 है एज कंपेयर टू मार्च 2021। तो ईपीएस बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कह सकते हैं ड्रास्टिकली ऊपर की तरफ आया है। और एनएसई डिलीवरी रिपोर्ट देखें पिछले एक सात दिन का फ्रॉम फर्स्ट जैन से लेके एट जैन, यानी फर्स्ट जनवरी फर्स्ट जून से लेके एट जून तक की बात करें तो स्पेसिफिकली डिलीवरी परसेंटेज देखें तो करीबन है एवरेज जो परसेंटेज है वो थर्टी परसेंट के आसपास दिख रहा है। लोएस्ट हमने एटीन परसेंट का देखा था, वो था करीबन फोर्थ जून को, और हाईएस्ट हमने देखा है करीबन थर्टी थ्री परसेंट, वो था करीबन सेकेंड जून को। और डिलीवरी क्वांटिटीज़ की बात करें तो ऑलमोस्ट कह सकते हैं सेवेंटी एट लैक्स, उसके बाद eighty nine lakhs, thirty four lakhs, दो करोड़ नाइन्टी फाइव लैक्स, ऑलमोस्ट तीन करोड़ के आसपास जो क्वांटिटी थी डिलीवरी क्वांटिटी वो सात जून को हुई थी। और कल के दिन पे हमने देखा दो करोड़ सात लाख के आसपास क्वांटिटी हुई थी, और उसके पहले हाईएस्ट जो थी वो थी दो, दो जून को, वो था करीबन एक करोड़ तीन लाख शेयर्स के आसपास। तो कह सकते हैं डिलीवरी परसेंटेज पिछले सात दिन में अपन देखें तो तीन दिन हाईएस्ट परसेंटेज यहाँ है यहाँ पे। और अगर आज के दिन पे अगर देखें करीबन कह सकते हैं स्पेसिफिकली दोपहर को पौने दो के आसपास अगर डिलीवरी परसेंटेज देखें स्टॉक का, वो था करीबन 23 परसेंट के आसपास। डिलीवरी क्वांटिटी देखें तो करीबन पाँच करोड़ चौदह लाख करोड़ पाँच करोड़ चौदह लाख शेयर्स के आसपास ऑलरेडी क्वांटिटी हो चुकी थी। ऑलमोस्ट कह सकते हैं पाँच करोड़ पंद्रह लाख क्वांटिटी करीबन दोपहर को पौने दो बजे तक यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज क्रिएट हो चुका था, डिलीवरी क्वांटिटी क्रिएट हो चुका था। और डिलीवरी परसेंटेज देखें तो करीबन 23.53। बेहतरीन स्टॉक है। मार्केट का सेंटिमेंट थोड़ा बहुत नेगेटिव हुआ है, लेकिन अभी भी ये स्टॉक को अच्छे से होल्ड कीजिए। लेवल्स जैसे मैंने कहा, अगर इस स्टॉक में आपको एंट्री करना है तो इस समय जो फेवरेबल रहेगा लेवल रहेगा वो करीबन 115 और 120 में अगर ये स्टॉक आपको मिल रहा है उस पॉइंट पे एंट्री कीजिए। और ऊपर के ऊपर का जो लेवल्स मैंने बत, जैसे बताया आपको एसएमए के लेवल्स के हिसाब से, और वो है करीबन है ऊपर की तरफ आपका पहला जो रेजिस्टेंस रहेगा वो 140 का रहेगा। और अगर इसे आप अच्छे से लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो ये स्टॉक आने वाले दो साल में ये स्टॉक करीबन 250 से 300 तक जा सकता है, क्योंकि इतना पोटेंशियल है ये स्टॉक में। और बाय डिफ़ॉल्ट टाटा ग्रुप का स्टॉक है, और जिस हिसाब से ये हर एक Tata POWER कह सकते का जो एक्विजिशन हो रहा है Tata POWER के लिए, वो आने वाले इसके फ्यूचर को और भी ब्राइट कर रहा है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखिए, जो जिन्होंने अभी तक INVEST नहीं किया है उनके लिए इन्वेस्टमेंट लेवल रहेगा बिटवीन 115 टू 120, ये फेवरेबल लेवल रहेगा। और जिनको अभी तक इन्वेस्टमेंट कह सकते कर दिया है उनके लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा 140 के आसपास, और सेकंड रेजिस्टेंस अगर आप लॉन्ग टर्म प्लेयर है तो दो सौ रुपये के आसपास इसका सेकंड रेजिस्टेंस आप पकड़ के चलिए। तो बहुत ही बेहतरीन स्टॉक्स है। आशा करता हूँ जो आज का वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और साथ ही में आपके स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल नंबर, मेरा ईमेल आईडी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स फ्लैश हो रहे हैं। अगर आपको इक्विटी में, कमोडिटीज़ में, करेंसी में किसी भी सेगमेंट में इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेडिंग करना है या फिर ट्रेडिंग करना है तो मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही में आपको मेरा वेबसाइट का नाम भी फ्लैश हो रहा है। अगर आपको एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो में या कोई नया पोर्टफोलियो क्रिएट करना है, उसमें कोई कोचिंग या कंसल्टेशन की ज़रूरत है तो मेरे वेबसाइट पर लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए। एग्जैक्टली आपको आपके हर एक प्रॉब्लम का उस कंसल्टेशन कोचिंग में सॉल्यूशन मिल जाएगा। Thank you.